japan के प्राचीन अतीत के केंद्र में एक डरावनी प्रथा की छाया छुपी हुई है, जिसका नाम sujigiri है। यह अशुभ शब्द, जिसका अनुवाद चौराहे पर हत्या करना है, रहस्य और भय से डूबा हुआ था, जो samurai योद्धा द्वारा किए गए एक भयानक कृत्य को संदर्भित करता था। कल्पना कीजिए कि आप एक शांत रास्ते पर चल रहे हैं और एक samurai के ब्लेड का शिकार बन जाते हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि वह अपनी तलवार की धार का परीक्षण करना चाहता है। ये सूजी क्रीम के क्रूर सच्चाई है। ये rakchhasipratha बचाव का कार्य नहीं था, न ही यह बराबर के लोगों के बीच द्वंद्व ही था, बल्कि यह बिना सोचे समझे व्यक्तियों पर जानबूझकर बिना उकसावे के किया गया हमला था। ये हमने अक्सर रैंडम होते थे चौराहे पर रात के सन्नाटे के दौरान। अगर आप पूछना चाहते हो कि चौराहे पर ही क्यों, तो जापानी संस्कृत में चौराहे को अक्सर ट्रांजिशन और परिवर्तन के स्थान के रूप में देखा जाता रहा है। एक ऐसे स्थान के रूप में जहां दो रास्ते मिलते हैं। इन्हें एक ऐसी जगह के रूप में देखा जाता है जहां कोई व्यक्ति जीवन में अपना रास्ता चुन सकता है और जहां वह अतीत को पीछे छोड़कर नए सिरे से शुरुआत कर सकता है। विरोधाभासी रूप से samurai वर्ग, जो अपने सम्मान और मार्शल कौशल के लिए प्रसिद्ध था, इस क्रूर कृत्य के वह सभी समान रूप से अपराधी थे। Tsujigiri, एक ऐसा शब्द जिसे सुनते ही रूह कांप उठे, samurai संस्कृति के गहरे पहलुओं की याद दिलाता है। एक ऐसा काला साया जो अक्सर वीरता और अनुशासन की कहानियों के पीछे ढक जाता है।